नमस्कार, बहुत स्वागत आपका jyotish disha सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. आज अंगारक गणेश संकष्ट चतुर्थी है। मंगलवार के दिन चतुर्थी तिथि पड़ने पर अंगारक चतुर्थी कहलाता है और चंद्रोदय के समय में चंद्रमा को जल आदि दे करके अपने उज्जवल भविष्य की कामना की जाती है। संतान के दीर्घायुष्य के लिए माताएं बहनें विशेष रूप से प्रार्थना करती हैं। मेष से लेकर मीन तक के लिए पूरे दिन का हाल उपस्थित हो लेकर के आप घर बैठे अपने आने वाले कल के विषय में विस्तार से जानते हैं। आज शाम को पंचक आरंभ होगा। ये सारी जानकारियां आपको rashifal के साथ साथ हम एक उपाय के साथ सुरक्षित होने के लिए हम बताएंगे। आज का विषय हम बता देते हैं कि आज क्या खास ज्योतिषीय जानकारी हम लेकर के आए हैं। बहुत स्पष्ट रूप से ज्योतिष विज्ञान में कारावास योग के विषय में जानकारी प्राप्त की जा सकती है। आज बताएंगे हम आप सब के लिए कि कुंडली में विशेष रूप से कैसे जाने कि आप अपने जीवन में बंधन राजदंड प्राप्त करेंगे अथवा नहीं, और यदि हाँ तो उसके लिए उपचार क्या है, उपाय भी हम बताएंगे और जानकारी भी देंगे। आइए शुरुआत करते हैं आज के jyotish disha का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha सत्य की राह।
आषाढ़ माह कृष्ण पक्ष चतुर्थी तिथि है। चंद्रमा मकर राशि में, नक्षत्र दोपहर दो बज के बत्तीस मिनट तक श्रवण और इसके बाद धनिष्ठा। योग रहेगा वैधृति। तदनुसार दिनांक 25 जून दिन मंगलवार। राहुकाल दोपहर तीन से साढ़े चार और गुलिक काल का समय दोपहर बारह से एक तीस। राहु काल में नए और शुभ कामों के लिए शास्त्र वर्जित करता है। गुलिक काल में आप कोई भी नया और शुभ काम कर सकते हैं। प्रत्येक कार्य आपके बनते हैं, शुभता आपको प्राप्त होती है। मेष से लेकर मीन तक फटाफट जानते हैं आज के पूरे दिन का हाल, आज की भविष्यवाणी।
मेष राशि, अचानक अवरोध परेशान करेगा, अचानक से आपको मुश्किलें आएंगी। कार्य क्षेत्र में उतार चढ़ाव बढ़ेगा, पढ़ाई में विवादास्पद स्थिति आएगी। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए आज यात्रा का लाभ, व्यापारिक दृष्टिकोण से पार्टनरशिप में शुभता, सरकारी क्षेत्र में उतार चढ़ाव बढ़ जाएगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में आज किडनी की समस्या दिखाई देती है। क्या उपाय करना है? आज प्रयोग के तौर पर शिवलिंग पर शहद अर्पित करिए। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। वृषभ राशि, 25 जून, पढ़ाई के लिए आज तैयारी थोड़ी सी कम दिखाई देती है, शिक्षा में प्रभाव पड़ रहा है। व्यापार आपके लिए अनुकूल रहेगा, बिजनेस में किसी तरह की रुकावट नहीं है। कुछ विशेष लाभ के अवसर बनेंगे। हाँ, प्राइवेट सेक्टर में जॉब करने वालों के लिए उतार चढ़ाव थोड़ा सा आएगा। सरकारी क्षेत्र कुछ नया शुभारंभ करवा रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर में सकारात्मकता आज बना हुआ है। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के प्रति विरक्ति और दूरी की संभावना बनती है। स्वास्थ्य के मामले में डाइजेशन की समस्या, आंख की समस्या बढ़ सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर अपने मस्तक पर हल्दी का तिलक लगाइएगा। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत पचपन। मिथुन राशि, कई प्रकार से परेशानियां बढ़ सकती हैं। पढ़ाई नहीं हो पाएगी, शिक्षा में कुछ परेशानी रहेगी। अकस्मात किसी न किसी रूप में आपको दिक्कत आ सकती है। व्यापार थोड़ा संभल कर चलें, बिजनेस को कंट्रोल रखें। प्राइवेट सेक्टर कुछ नया आरंभ कर रहा है। आज वाहन का सुख मिलेगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को आज आप बेहतर कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल बेहतर बैठेगा, सपोर्ट मिलेगा। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या और बैक की प्रॉब्लम रहेगी आज। क्या उपाय करना है आज? मिथुन वालों को आज भगवान श्री गणेश का ध्यान करना है। ओम गंग गणपतये नमः का जाप करिए। शुभ रंग आपके लिए आज काला, भाग्य प्रतिशत पचपन। कर्क राशि, सातवें में चंद्रमा का प्रभाव शिक्षा के क्षेत्र से विमुखता दे रहा है। पढ़ाई में आज मन कम लगेगा। चंद्रमा अपने घर को देख रहा है। अचानक किसी परेशानी में भी आप पड़ सकते हैं। व्यापार के लिए अनुकूलता आपके साथ बनी रहेगी। बिजनेस में आपको किसी तरह की दिक्कत विशेष नहीं है। ध्यान दिया जाए तो व्यापार आज कुछ विशेष आपको लाभ देगा। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए अनावश्यक रूप से उलझनें बढ़ रही हैं। सरकारी क्षेत्र आपके लिए आज नया अवसर देगा। गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता है। दाम्पत्य जीवन इधर उधर की बातों से आपको परेशान करेगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज लीवर की समस्या और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है? ओम नमः शिवाय। भगवान शिव की इस मंत्र का 22 बार जाप करिए। शुभ रंग आपके लिए आज हरा, भाग्य प्रतिशत पचपन। सिंह राशि, चंद्रमा का प्रभाव आज आपके छठे भाव में आ गया। पढ़ाई आज बहुत अनुकूल है। शिक्षा में चिंता की आवश्यकता नहीं। शिक्षा का क्षेत्र कुछ नया और बड़ा करने के लिए आपके तरफ आकर्षित है। व्यापार में कुछ उतार चढ़ाव था, लेकिन दोपहर के बाद परिस्थितियां आपके अनुसार हैं। बिजनेस में आप कुछ बेहतर करेंगे और सकारात्मक करेंगे। बस नया निवेश रोक दीजिएगा। छठे में चंद्रमा है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए आज अवसर अच्छे मिल रहे हैं। बॉस की प्रसन्नता आज आप प्राप्त करेंगे। वर्कलोड थोड़ा सा बढ़ेगा। सरकारी क्षेत्र कार्य क्षेत्र में मुश्किलें पैदा करेगा। गवर्नमेंट सेक्टर को साध कर चले। दाम्पत्य जीवन नई शुरुआत, नया शुभारंभ देगा। स्वास्थ्य के मामले में दांतों की समस्या और हार्ट की प्रॉब्लम होगी। प्रयोग ओम हंग हनुमते नमः। क्या उपाय करना है? आज किसी छोटे बच्चे को कच्चा दूध आदि देकर इस मंत्र का ग्यारह बार जाप करें। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत तिरपन। कन्या राशि, चंद्रमा पंचमस्थ है। पंचम भाव के चंद्रमा का प्रभाव शिक्षा के लिए बहुत अनुकूल है। व्यापार अकस्मात किसी न किसी रूप में परेशानी देगा, बिजनेस मुश्किल पैदा करेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नया शुभारंभ दे रहा है, सकारात्मक शुभारंभ दे रहा है। सरकारी क्षेत्र अकस्मात किसी रूप में आपको उलझन दे सकता है। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच का तालमेल आज किसी अन्य के कारण प्रभावित होगा। स्वास्थ्य के मामले में बस केवल उदर पेट से संबंधित समस्या रहेगी। कन्या राशि, प्रयोग के तौर पर भगवान श्री हरि विष्णु का ध्यान करें। ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः 21 बार जाप कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत 55। तुला राशि वालों को बताएं हम, लेकिन अभी बता देते हैं, आज के विषय पर प्रकाश डाल देते हैं कि आज हम आपको बता रहे हैं कुंडली में कारावास योग किस तरह से बनता है, गोचर उसमें कितना असर करता है। गोचर मतलब आज जो प्लेनेट चल रहे हैं उसका असर कितना प्रतिशत होता है। बस बने रहे हमारे साथ, एक दो राशियों के बाद हम इस पे चर्चा करेंगे। शुरुआत करते हैं हम अगली राशि तुला की। चंद्रमा आज आपके चौथे घर को सुशोभित कर रहा है। पढ़ाई के लिए आज आइडियल स्थिति है। शिक्षा में आज बहुत कुछ आप बेहतर करेंगे। व्यापार की स्थिति परेशानी में आपको डाल सकती है। बिजनेस को थोड़ा सा बेहतर करने के लिए प्रयास करें। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए परेशान करने का विषय बन सकता है। प्राइवेट सेक्टर को संभालें। सरकारी क्षेत्र अचानक किसी न किसी रूप में आपको उलझा रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर मुश्किल पैदा कर रहा है। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो एक दूसरे के प्रति अकस्मात उतार चढ़ाव, मुश्किलें और परेशानी बढ़ सकती है। स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन, सर में दर्द, नेत्र दोष हो सकता है। तुला राशि, क्या उपाय करना चाहिए आज? आज शिवलिंग पर सरसों के तेल से अभिषेक कर दीजिए, मतलब अर्पित कर दीजिए। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। वृश्चिक राशि, तृतीय भाव में चंद्रमा का प्रभाव है आज। पढ़ाई में मामला आज आपके हाथ से बाहर जाएगा, मन कम लगेगा, इधर उधर की बातें प्रभावित करेंगी। व्यापार आपके लिए अनुकूल है, बिजनेस की चिंता कदापि न करें। प्राइवेट सेक्टर में कुछ बेहतर करने के लिए आप कामयाब होंगे। सरकारी क्षेत्र कुछ इधर उधर की बातों से आपको उलझाएगा। दाम्पत्य जीवन अनुकूलता के साथ आगे बढ़ेगा। पति पत्नी के बीच तालमेल की आज कुछ कमी हो सकती है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन डाइजेशन और पेट की समस्या दिखा रहा है। क्या उपाय करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर आज ओम गंग गणपतये नमः का जाप कर लें। शुभ रंग आपके लिए आज काला, भाग्य प्रतिशत 50। धनुराशि, द्वितीयस्थ चंद्रमा को लेकर के आज आगे बढ़ना आपके लिए स्वाभाविक है। पढ़ाई आज बहुत अच्छी होगी। आज वाणी से आपको आकर्षण मिलेगा वाणी के द्वारा। द्वितीय में चंद्रमा है, पढ़ाई की चिंता बिल्कुल ना करें। व्यापार के लिए लगाना पैसा कहीं गड़बड़ कर सकता है, बिजनेस में पैसा लगाना नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बेहतर परिणाम दे रहा है, मुश्किलों का हल निकलेगा। सरकारी क्षेत्र थोड़ा संभल कर चला रहा है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, अवसर अच्छा मिलेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन गले में खराश, खांसी की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है? माँ दुर्गा को लाल पुष्प अर्पित कर दीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत चौवन। चर्चा मकर राशि की। चंद्रमा आपकी ही राशि में है, लिहाजा आज शिक्षा के लिए कुछ नया आरंभ करा सकता है। चंद्रमा का प्रभाव बहुत सकारात्मक रहेगा। व्यापार परेशानी का कारण बन रहा है, बिजनेस को लेकर के सावधानी बरतने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर को संभालें आप, चीज़ों को मैनेज करें, थोड़ा सा संभल कर चलने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र बहुत कुछ अनुकूल स्थितियां ला रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में कहीं से चिंता की आवश्यकता नहीं है। दाम्पत्य जीवन बेहतरीन, एक दूसरे को साथ मिलेगा, हर तरह से एक दूसरे के प्रति पति पत्नी लगाव पैदा करके रखेंगे। प्रयोग क्या करना है? स्वास्थ्य के मामले में जुकाम खांसी की शिकायत रहेगी। प्रयोग के तौर पर ओम दुम दुर्गायै नमः इस मंत्र का जाप कर लें ग्यारह बार। गुलाबी रंग की शुभता के साथ तिरपन प्रतिशत का भाग्य। चर्चा कुंभ राशि की। कुंभ राशि वालों के लिए चंद्रमा द्वादश स्थान पर विराजमान, अवसर अच्छे मिल रहे हैं। शिक्षा में आज कुछ बेहतर होगा। व्यापार मुश्किलें पैदा करेगा, बिजनेस की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है।
प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए परिस्थितियां बड़ी सकारात्मक हैं, शुभ हैं और मजबूत हैं। सरकारी क्षेत्र को आज आप हल्के में मत लीजिएगा, कुछ जांच आदि में फंस सकते हैं। दाम्पत्य जीवन बेहतर है, पत्नी का साथ मिलेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो लीवर की समस्या और आंखों की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर ओम दुम दुर्गायै नमः का 21 बार जाप कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत तिरपन। चर्चा करेंगे अगली राशि, अंतिम मीन राशि की। पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही है, शिक्षा में हर प्रकार से शुभता है। व्यापार बेहतर करेंगे, बिजनेस की चिंता कदापि न करें। प्राइवेट सेक्टर के लिए कुछ नया और बेहतर होने के चांसेस हैं। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को बेहतर करने में आपको मेहनत करना पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन कुछ अनुकूल स्थिति अपने आप ला रहा है। एक दूसरे के प्रति सद्भाव जागृत होगा और संतान के प्रति कुछ बेहतर निर्णायक स्थिति आएगा। ध्यान दीजिएगा। प्रयोग क्या करना चाहिए? स्वास्थ्य बता दें तो खांसी, जुकाम और हड्डियों की समस्या रहेगी। स्वास्थ्य के मामले में थोड़ा सा बेहतर हो जाए चीज़ें। उपाय, आज तुलसी के नीचे की मिट्टी से तिलक लगा लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत चौवन। आगे बढ़ेंगे और अब जान लेते हैं आज के विषय के बारे में। राजदंड कारावास शब्द आते ही, जैसा कि आप ज्योतिष के विद्वान जनों को जानकारी होगी, कुंडली का दसम भाव जागृत होता है। दसम के बाद जो भाव इसमें इन्वॉल्व होता है वो है सिक्स हाउस, छठा भाव। दसम और छठे का संबंध कारावास योग को जन्म देता है, जिसकी पुष्टि द्वादश भाव से इन दोनों भाव के संबंधों के प्रति लगाव से होता है। जैसे मान लीजिए छठे का स्वामी दसम में बैठा हो और द्वादश भाव के स्वामी से उसका संबंध यदि बनता है तो व्यक्ति जेल अवश्य जाता है। यह योग इतना प्रभावी बंधन योग है जो गोचर में भी अगर बन जाए तो आपके ऊपर यह घटना, ये कारावास योग लागू हो जाता है।
ध्यान दीजिएगा, ऐसी स्थिति ऐसी स्थिति वृषभ लग्न में खास तौर पर, वृषभ राशि में खास तौर पर बनती है। सप्तम और द्वादश का संबंध मंगल के साथ बन जाता है, मिथुन में बन जाती है। छठे और एकादश जो कि द्वादश से द्वादश पड़ता है, इन दोनों में संबंध बन जाता है। अब वृषभ में अगर सप्तम का संबंध बना है तो सप्तम को भी आप दसम से दसम कनेक्ट कर लीजिएगा। भावात भाव फलम, तर्क है मेरे पास, हवा में बात नहीं करता। ये दो खास राशियां हैं, लेकिन ग्रह जब तक कनेक्ट नहीं होगा तब तक इसका प्रभाव नहीं रहेगा। लेकिन इन दो लोगों को खास तौर पर सावधान रहना चाहिए। तो ये तो आज के विषय पर प्रकाश डाला, आपको जानकारी दिया, रोचक जानकारी है ये। कारावास योग कैसे बनता है, इसके लिए उपचार हमने कहा था बताएंगे। तो भैया उपचार ये है कि आप अगर किसी की कुंडली में इस प्रकार का दोष पैदा हुआ है तो मंगलवार शनिवार को शाम चमेली के तेल का दिया अपने सामने रखकर सुंदरकांड का पाठ और बजरंग बाण का पाठ अवश्य करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। आगे बढ़ते हैं, जान लेते हैं आज की सक्सेस की। दिनांक 25 जून की सक्सेस की। इंडेक्स फिंगर में थोड़ा सा हल्दी लगाकर अपने कंठ को स्पर्श कर लें, बस। अब आज का भाग्याक्षर मेष, पाक्षर वृषभ या मिथुन, साक्षर कर्क ला सिंह, गाक्षर कन्या रा तुला, भाक्षर वृश्चिक था धनु, छोटा अक्षर मकर खा कुंभ, चाक्षर मीन ज। और अब चलते चलते आज का आयुष्मान भव। 25 जून को पैदा हुए लोगों के लिए उपाय रहेगा, एक माला गायत्री मंत्र का जाप करके किसी ज़रूरतमंद को खाना खिला दीजिए। और अगर आज आपकी मैरिज एनिवर्सरी है तो किसी छोटे बच्चे को भोजन करा के पीपल की 3 परिक्रमा कर लें और किसी कन्या के विवाह में मदद करें। शुक्रिया, धन्यवाद। आज के लिए इतना ही, अनुमति दीजिएगा। और गाजियाबाद 30 तक मिल सकते हैं और उसके बाद 2 से शुरू होगा पूर्वांचल का दौरा। डेट्स नीचे हैं, बुकिंग करा लीजिएगा।